ये क्वेश्चन बोल रहा है 1500 मीटर की दौड़ में अनिल ने बकुल को 150 मीटर से हराया, उसी दौड़ में बकुल ने चार्ल्स को 75 मीटर से हराया, अनिल ने चार्ल्स को कितनी दूरी से हराया? तो ये रेस का क्वेश्चन है, cgl में आया हुआ है और ये क्वेश्चन दो तीन बार रिपीट हो चुका है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अनिल के लिए। ये रहा आपका अनिल, ये है बकुल और ये है चार्ल्स। अनिल ने बकुल को कितने मीटर से हराया? 150 मीटर से। यानी जब अनिल 1500 मीटर पहुंच चुका होगा तो उस टाइम तक बकुल कितने मीटर पहुंचा होगा? 1350। ठीक, अब बकुल ने चार्ल्स को 75 मीटर से आया, तो ये नहीं कि यही इसका फाइनल पॉइंट होगा, बकुल के लिए भी 1500 होगा। तो बकुल जब 1500 पहुंच गया होगा तो चार्ल्स कहाँ तक पहुंचा होगा? 1425। एक तरह से रेशियो वाला क्वेश्चन हो गया ये। अब हम इन सारे वैल्यू को छोटे छोटा कर लेते हैं। तो इसमें अगर हम डेढ़ सौ से अगर इसमें भाग दे दें और इसमें भी डेढ़ सौ से अगर डिवाइड कर दें तो ये हो जाएगा 10 और ये हो जाएगा नाइन, नाइन टाइम्स। और इसमें इसको भी हम छोटा करेंगे तो अगर हम इसमें सबसे पहले सेवेंटी फाइव से करते हैं, सेवेंटी फाइव से करेंगे तो ये जाएगा 20 बार में और ये जाएगा 19 बार में। ठीक, अब देखिए, अब यहाँ से तीनों का रेशियो आ जाएगा हम लोग को। तो यहाँ तीनों, यहाँ से तीनों का हम रेशियो निकालते हैं तो ए का कितना हो जाएगा 200, बी का कितना हो जाएगा 180 और सी का कितना हो जाएगा nineteen into nine, one seventy one. पूछा क्या है हमको, अनिल ने चार्ल्स को कितनी दूरी से हराया? अनिल का ये है, चार्ल्स का ये है, यानी दोनों के बीच में गैप कितना है 29। तो 200 का वैल्यू कितना दिया हुआ है 29, तो हमको चाहिए कितने का, टोटल कितने का रेस था 1500 मीटर का, तो 1500, तो 1500 का वैल्यू अगर निकालेंगे तो ये हो जाएगा twenty nine by two hundred into fifteen hundred. इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा दो सौ सत्रह दशमलव पाँच जीरो। यही हमारा फाइनल आंसर है।